नमस्कार दोस्तों, आप सभी का यूट्यूब मंच पर स्वागत है। दोस्तों, जो जीता वही सिकंदर कहलाता है, परंतु कल के रुझानों के बाद में यही कहलाएगा कि ओल्ड पेंशन मुद्दा हारा नहीं था, पार्टियां के मुद्दे हारे थे। हरियाणा और जम्मू एंड कश्मीर में चुनाव का रिजल्ट आ चुका है। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने बहुमत की सरकार बना ली है। उधर जम्मू एंड कश्मीर में कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार बन चुकी है। दोस्तों, इसमें आपको सीधा सा मैं सवाल पूछूंगा, क्या ओल्ड पेंशन हरियाणा में हारने की वजह से क्या आप निराश हो या फिर निराश होकर फिर अपने हक अधिकार के लिए लड़ोगे? कमेंट बॉक्स में जरूर आप लिखिएगा। दोस्तों, आज का वीडियो में बहुत ही बारीकी से मैं बताना चाहूंगा और आपको विश्वास दिलाना चाहूंगा कि आप निराश होने की जरूरत नहीं है, UPS की जगह OPS जरूर आएगी और आपको मिलेगी। परंतु उससे पहले हम जम्मू एंड कश्मीर और हरियाणा के चुनाव का रिजल्ट जरूर देख लेते हैं। दोस्तों, हरियाणा में 8 बजे से लेकर 9 बजे तक रुझानों में बैलेट पेपर की गिनती हो रही थी और कांग्रेस को बेहतर सीटें मिल चुकी थी यहां पर हरियाणा में। और उस समय ही ये लड्डू बट रहे हैं, ये ढोल नगाड़े बज रहे हैं। ये कहां का है जानते हो? ये दिल्ली के कांग्रेस पार्टी के मुख्यालय के बाहर का है, जहां पर ढोल नगाड़े बज रहे हैं, जहां पर लड्डू बट रहे हैं। दोस्तों, ये इसलिए बट रहे हैं कि कांग्रेस ने 8 बजे से 9 बजे के बीच का रिजल्ट जो बेहतर सीट रुझानों में प्लस आगे चल रही थी, उसकी वजह से ये लड्डू और ये ढोल नगाड़े बज रहे थे। कांग्रेस को पता नहीं थी कि ये ढोल नगाड़े ये लड्डू वापिस दुकान पे करना पड़ेगा और दुकान वाला बिका हुआ माल वापस नहीं लेता है। तो दोस्तों, आज पूरी जानकारी इस वीडियो में बताना चाहता हूं। जरूर इस वीडियो को आप हर कर्मचारी तक पहुंचाइए और शेयर कीजिए कि कर्मचारी की कहां गलती रह गई थी या फिर पार्टियों में कहां कमी रह गई थी अपनी मेहनत की। दोस्तों, 8 बजे से 9 बजे के बीच में आपने मतगणना देखी, हम सब कर्मचारी खुश थे क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से कोई कर्मचारी नाराज नहीं था। केवल एक ही वजह से भारतीय जनता पार्टी से नाराज था कि हमारी UPS जो आपने बहाल की उसकी जगह आप OPS ला दो, और वही नाराजगी कर्मचारियों ने वोट कांग्रेस पार्टी को देने पे विवश कर दिया था, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में, में अपने कमिटमेंट में यह कहा था कि अगर हमारी सरकार हरियाणा में बनती है तो हम पहली कैबिनेट में ओल्ड पेंशन बहाल करेंगे। ये कांग्रेस ने कहा था और कांग्रेस ने मैनिफेस्टो में रखा था मुद्दा। इसलिए कांग्रेस ने अपना बैलेट पेपर या अपना ईवीएम में अपना मत ओल्ड पेंशन को दिया है, ना कि पार्टी को, और कांग्रेस को पार्टी को दिया है। और कांग्रेस पार्टी को 9 बजे तक रुझानों में बेहतर सीटें प्लस लाने का भी काम किया है और कांग्रेस बहुत खुश हो गई, इसलिए लड्डू और ये बज रहे हैं ढोल नगाड़े। परंतु दोस्तों, पार्टियों की मेहनत काम नहीं आई, धड़ाम से साठ सीटों से पचपन पे आ गई, पचास इक्यावन पे आ गई और लास्ट में सैंतीस सीटों पर रह गई। और बीजेपी जहां सैंतीस, जहां पच्चीस अट्ठाईस सीटें थी, वहां धड़ाम से आगे अड़तालीस सीटों तक पहुंच गई और अपनी बहुमत की सरकार बना ली। तो दोस्तों इसमें कर्मचारियों की कोई गलती नहीं है, कर्मचारियों ने अपने मुद्दे पर वोट दिया और आपने ये साबित कर दिया और सभी पार्टियों में खलबली मचा दी आने वाले राज्यों के चुनावों में। और ये खलबली हमेशा रहेगी और यही आपको ओल्ड पेंशन दिलाएगी। आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। आपको आने वाले समय में और ताकत के साथ में अपने ओल्ड पेंशन के हक के लिए और भी जुझारू रूप से काम करना होगा और लड़ना होगा। निराश मत हो ये बिल्कुल। यही मैं कर्मचारियों में विश्वास दिलाने के लिए वीडियो लेके आया हूं और आप सभी कर्मचारियों को ये वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा। तो मैनिफेस्टो का मुद्दा मरा नहीं है। आने वाले समय में सभी राज्यों में जहां चुनाव होंगे वहां पर ओल्ड पेंशन का मैनिफेस्टो में मुद्दा जरूर रहेगा। तो दोस्तों ये कांग्रेस पार्टी की हार थी, कांग्रेस पार्टी की हार थी, ये कर्मचारियों की हार नहीं थी। और कांग्रेस पार्टी ने साबित भी कर दिया, क्योंकि बहुत सारे राज्यों में, चाहे हिमाचल हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे झारखंड हो, वहां पर ओल्ड पेंशन बहाल भी किए जीतने के बाद में, तो इसलिए कर्मचारियों का विश्वास बना हुआ है। उधर जम्मू एंड कश्मीर में आप देख सकते हो सोलहवां नंबर का पॉइंट है कि मैनिफेस्टो का है, सोलहवां नंबर का पॉइंट है ये, जिसमें ओल्ड पेंशन का जिक्र किया गया है कि हमारी सरकार बनते ही जम्मू एंड कश्मीर राज्य में ओल्ड पेंशन बहाल करेंगे। तो वहां पर कर्मचारी जीत गए और ये ओल्ड पेंशन बहाल होगी नहीं होगी वो तो पार्टियों के ऊपर है कि झूठ बोलकर वोट लिया है या फिर वोट लेकर ओल्ड पेंशन बहाल करेंगे। दोस्तों दस साल के बाद में जम्मू एंड कश्मीर में चुनाव हुए हैं और ओल्ड पेंशन का मुद्दा जीता है, हारा नहीं है। तो Vijay Kumar Bandhu पे और वीरेंद्र सिंह धारीवाल हरियाणा पर आपको विश्वास करना होगा। कितनी आपने मेहनत की और उस मेहनत का रंग आप लेके आए और ओल्ड पेंशन के मुद्दे पर आपने बैलेट पेपर के रुझानों में आपने दिखा दिया है। अब देखना आने वाले चुनाव महाराष्ट्र हो चाहे झारखंड हो, आपको यही मुद्दा मिलेगा ओल्ड पेंशन का और जीतेगा। हम निराश होने की जरूरत नहीं है दोस्तों। जम्मू एंड कश्मीर और हरियाणा में हमारा मुद्दा जीता है, ये आपने साबित कर दिया है। आने वाले समय में हम आंखों से, सपने में नहीं, आंखों से देखेंगे कि ओल्ड पेंशन मेरी चालू हो गई है, जैसे राजस्थान में, हिमाचल में, अन्य राज्यों में है, उसी तरह से आप हार नहीं मानिएगा। महाराष्ट्र राज्य की बात करूं तो 26 नवंबर से पहले चुनाव हो जाएंगे और अभी दो अक्टूबर से वहां पर आमरण अनशन, भूख हड़ताल कर्मचारियों ने कर रखी है। इसलिए क्योंकि वो अपना हक, अपना अधिकार ओल्ड पेंशन के लिए कर रहे हैं, न किसी पार्टी के पक्ष में है, न किसी और मुद्दे के लिए हैं, वो केवल कर्मचारी अपने मुद्दे के लिए आमरण अनशन पर बैठा हुआ है, उसमें सभी कर्मचारी समर्थन कर रहे हैं और कुछ पार्टियां भी समर्थन करने गई है। तो इसका मतलब है कि महाराष्ट्र में बहुत बड़ा खेला हो सकता है ओल्ड पेंशन को लेकर। और महाराष्ट्र ऐसा राज्य है जहां पर बहुत ज्यादा कर्मचारी हैं। तो आप सोचिए कि ओल्ड पेंशन मुद्दे पर आप किन कर्मचारियों को समझाना चाहते हो, स्टूडेंट को या जनता को भी आपको साथ लेना होगा और ओल्ड पेंशन मुद्दे पर आपको वोट की चोट करना होगा। तो दोस्तों आपको समझना होगा ओल्ड पेंशन के लिए। अब ये हरियाणा राज्य तो चलो गया, जम्मू एंड कश्मीर का राज्य का चुनाव हो चुका है, जम्मू एंड कश्मीर में हमारी ओल्ड पेंशन का मुद्दा जीत चुकी है, हरियाणा में पार्टी हार चुकी है। परंतु आने वाले भविष्य में हम निराश नहीं होंगे, आने वाले भविष्य में हम और मेहनत करेंगे, कहां कमी रह गई थी कर्मचारियों में वो मेहनत करेंगे और Vijay Kumar Bandhu जी का हौसला बढ़ाएंगे। हम महाराष्ट्र के कर्मचारियों को हौसला बढ़ाएंगे, हम आने वाले राज्यों में कर्मचारियों के लिए हौसला बढ़ाएंगे। तो क्या आप तैयार हो? और आप क्या कमी आप में रह गई, इसकी वजह से हमारा ओल्ड पेंशन का मुद्दा अधूरा अभी रह गया है, उसको पूरा करने के लिए हम उसी कमी को ढूंढकर पूरा करने की इच्छा रखते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।
और हम लोग एनपीएस के खिलाफ OPS की मांग कर रहे थे और लगातार चाहे जिले से, ब्लॉक से, मंडल तक हम लोग बातचीत कर रहे थे लगातार। और अभी आपने देखा होगा पिछले एक अक्टूबर को 2023 में भारत नहीं पूरी दुनिया के ट्रेड यूनियन का सबसे बड़ा प्रदर्शन हम लोगों ने दिल्ली में किया। हम लोगों ने उम्मीद किया कि सरकार बात सुनेगी, बात मानेगी, बातचीत करेगी, हम लोग रास्ता निकालेंगे। फिलहाल रास्ता उस समय कोई निकला नहीं। उसके बाद लेकिन आंदोलन का असर रहा तो उन्होंने एनपीएस के लिए कमेटी बना दी। कमेटी OPS के लिए नहीं बनी थी, एनपीएस के लिए बनी थी। हम उस पर भी असहमत थे।
कि एनपीएस को मॉडिफाई करिए।
हाँ, यूनिफाइड, चलो ठीक है। तो फिर आदमी सोचा चलो ठीक है कि देखिए क्या मोटिफाइड करते हैं, क्या आता है। कमेटी की रिपोर्ट अभी आई नहीं। कमेटी के लिए जो जो लोग पीड़ित थे उनसे कोई चर्चा पर चर्चा की नहीं गई, कोई रिपोर्ट नहीं आई, कमेटी की रिपोर्ट नहीं आई, न रिपोर्ट हम लोग के सामने आई, उसमें अच्छा क्या किया, बुरा क्या किया, और उसके पहले UPS आ गया।
नहीं, ये कमेटी की रिपोर्ट नहीं आई अभी।
मतलब कमेटी की रिपोर्ट, और कमेटी के जो चेयरमैन हैं, जो पूर्व वित्त सचिव कह लीजिए, आप कैबिनेट हो गए, शायद उस कमेटी के इनाम हमको मिलने के बजाय उनको मिल गया, वो कैबिनेट सचिव हो गए। तो एक एक कमेटी का चेयरमैन बिना रिपोर्ट दिए कह रहा है कि पुरानी पेंशन लागू होगी तो आम नागरिक पर असर पड़ेगा। अब हम सब उससे नितार्थ निकाल लिए कि क्या होने वाला है। और जब UPS आया तो हम लोगों ने सोचा हो सकता है कुछ बेहतर कर दिया हो। हम लोगों ने जो उसकी जानकारी लिया, अध्ययन किया, तो अभी तक जो निकल के आया है, क्योंकि अभी बहुत सारी चीजें आनी है, लेकिन अभी जो निकल के आया, पूरे देश का कर्मचारी जो एनपीएस पीड़ित है, खुश होने के बजाय दुखी हो गया।
क्यों?
ऐसा क्यों? कह रहा ये तो जी जी तो कह रहा कि ये तो एनपीएस से भी खराब है।
इसमें तो अश्योर्ड आपको पेंशन दे रहे हैं ना।
ये UPS एनपीएस से भी खराब है। अब मैं बता रहा हूं, ये सोड इन्होंने क्या क्या किया है।
कैसे?
हमारा 10 परसेंट उसमें जाता था, 14 परसेंट सरकार देती थी, उसका 60 परसेंट हमें राष्ट्र में वापस होता था, 40 परसेंट के पेंशन देती थी, एनपीएस की व्यवस्था सरकार की थी, जिसका हम लोग तब भी विरोध कर रहे थे।
ठीक है। इसमें क्या है?
अब इसमें क्या है कि इन्होंने दस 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 चौदह नहीं है, दस हमारा रहेगा और सरकार ने भी साढ़े अठारह परसेंट कर दिया, मतलब साढ़े चार परसेंट और बढ़ा दिया।
इसमें भी दस चौदह है। ठीक है।
देश के टैक्स पेयर का पैसा और साढ़े चार परसेंट कंपनियों को देने की तैयारी कर ली और चिल्लाया हमारे साथ रहा कि हमारे साथ हो रहा।
हम्म।
इसमें देखिए, उसमें एनपीएस में दस परसेंट का पैसा, चौदह परसेंट का पैसा हमारे पास लौट के आता था।
एनपीएस में आपको पूरा पैसा वापस आ जाता था।
हाँ, UPS में, हाँ यस, और UPS में, UPS में जो दस परसेंट मेरा पैसा है वो भी नहीं आएगा।
अब चालीस परसेंट रोकेंगे।
सरकार अपना भी पैसा रख लेगी और हमारा जो पैसा है वो भी रख लेगी, और एक उसमें लालीपाप दे दिया कि सोड, ये सोड हम देंगे।
अरे
ये सोड क्या दे रहे हैं, इसको समझने वाली बात है, क्योंकि बहुत सारे लोग देश भर के देख रहे हैं। इसको समझने कि ये सोड क्या कर रहे हैं, कह रहे हैं कि आपको हम साल भर की सैलरी का औसत बेसिक निकालेंगे।
हम्म।
अब ये देखिए बहुत टेक्निकल चीजें हैं। अब हो सकता है जनवरी में किसी का वेतन पचास हजार हो, लेकिन दिसंबर में, क्योंकि साल में दो डीए लगता है, हो सकता है वेतन आयोग आ जाए, तो लास्ट में उसका दिसंबर में हो सकता है सत्तर हजार हो जाए।
हम्म हम्म।
तो अब पचास और सत्तर के बीच का कभी पचपन होगा, कभी साठ होगा, फिर उसका दोनों औसत।
हम्म।
पुरानी में क्या था, लास्ट वेतन का बेसिक का फिफ्टी परसेंट।
लास्ट ड्रॉन सैलरी, यस,
अब औसत जब निकालेंगे पचास तो निश्चित रूप से कम होगा, और दस परसेंट हमारा मार भी लिया उन्होंने, मतलब उसी के नाम पे दस परसेंट हमारा जब्त कर लिया और उधर औसत निकाल के हमको दे दिए।
तो कम होगा। अरे
तो इसलिए कहा जा रहा ये है। दूसरा इसमें आया
ये जो आपका चालीस परसेंट फंड रोकेंगे, इसी का औसत ब्याज आठ परसेंट मान लें, वही तो आपको पेंशन में आएगा।
जी, नहीं नहीं, नहीं हम एनपीएस की बात करें, उसमें था।
मैं UPS वाली बात,
UPS में जो पैसा मेरा जमा होगा, जो सरकार का जमा होगा, वो सब सरकार का हो गया। मुझसे इंश्योर्ड के नाम पर वो भी छीन लिया गया, वो वापस ही नहीं होगा।
वो अच्छा आपको कब वापस होगा? मतलब मतलब मैं कहना नहीं चाहता, बट मान लीजिए कि एम्प्लॉय की मृत्यु हो जाती है तो उसकी फैमिली को कुछ पेंशन मिलेगी, लेकिन वो फंड कब मिलेगा वापस?
फंड नहीं है, फंड इसमें खत्म।
नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा सर, यही तो कह रहा
गया, वो गया जीरो।
अब फंड क्या, अब फंड में बता रहा हूं क्या, अब, अब मैं बता रहा हूं फंड है, अब मैं बता रहा हूं सर, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है।
ये तो नहीं होना चाहिए,
ये, ये देखिए, अब उसमें इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने कहा कि नहीं नहीं, वो बाद में आप जब रिटायर होंगे तो छह महीने की सैलरी मैं आपको उठा के दे दूंगा। अब मीडिया में आ गया, हम एक मुफ्त देंगे।
एक मुश्त दे देंगे।
अब मीडिया में आ गया, लोग वाह वाह बहुत अच्छा सरकार ने निर्णय ले लिया। अब उसमें देखिए, अगर किसी व्यक्ति का वेतन एक लाख रुपए है और वो वहां से अपना स्टार्ट करता है, उसके बाद वो पंद्रह साल अठारह साल दस परसेंट एनपीएस जाएगा, एक लाख है तो दस हजार हर महीना जाएगा, और अठारह साल उसने किया, मान लीजिए उसका पंद्रह लाख हो गया एनपीएस में, जो दस परसेंट पैसा।
हम्म हम्म। और इस दौरान की ब्याज भी तो जुड़ेगी ना उसमें।
अब मैं मेरा हम अभी मूल मूल की बात कर रहे हैं, दस हजार के हिसाब से भी अगर गया, मान लीजिए अठारह साल में उसका पंद्रह लाख हो गया, बारह लाख मान लेते हैं, बारह लाख हो एनपीएस में जो हमारा पैसा, हमारी कमाई का, हमारी तनख्वाह का पैसा गया उनके पास।
हम्म।
अब बारह लाख रुपए रख लेंगे और लास्ट के एक लाख सैलरी हमारी रहेगी तो छह महीने के छह लाख हमको वापस कर देंगे। मतलब गजब का तमाशा है। मतलब बारह लाख जब्त करेंगे, छह लाख दे देंगे, उसमें भी कह रहे हैं आप लोग ताली बजाइए।
आप लोग खुशियां मनाइए, आप लोग माला पहनाइए हमको। आपको मैं सर बताना चाहता हूं, इतनी बड़ी योजना।